वेलकम दोस्तों, फिर आपका स्वागत है BEGC 132 की क्लास में। आज हम जो करेंगे इसका पार्ट सेकंड करेंगे। क्या करेंगे दोस्तों, आज इसका पार्ट सेकंड करेंगे। इस पार्ट सेकंड में हम जो रिमेनिंग क्वेश्चंस थे प्रीवियस ईयर के उन्हें डिस्कस करेंगे। और मैं आपको बताता हूँ यही क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चंस हैं जो बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं, छाटे हुए क्वेश्चन हैं। पिछले चार पांच सेशन के जो क्वेश्चंस पेपर हैं उनमें से जो क्वेश्चन बार बार रिपीटेड हैं वही ये क्वेश्चन है। एक एक वीडियो को दो दो तीन तीन बार अगर आप देख के चले जाएंगे ना तो भी आपका पेपर बहुत बेहतरीन चला जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि कोई भी पेपर यहाँ पर कैसे अटेम्प्ट करने का है। ठीक है, देखो व्हाट आर द थीम्स, यानी किस तरीके की थीम्स का और इश्यूज टेकन बाय, कौन कौन से इश्यूज हैं जो कि वुमेन्स, जो कि वुमेन्स क्या करती हैं अपनी राइटिंग में इंक्लूड करके चलती हैं। कहने का मतलब है देखो बहुत सारे राइटर हैं भारत में, हम बात कर रहे हैं इंडियन लिटरेचर की, याद रखना ये बात आप, पूरा बुक क्या है इंडियन लिटरेचर। तो इंडियन लिटरेचर को लिखने वाले केवल और केवल मेल्स तो नहीं है, आप कहेंगे सर वुमेन्स भी हैं फीमेल्स भी हैं। तो जो फीमेल राइटर हैं या फिर वुमेन राइटर्स हैं, जब वो कोई भी लिटरेचर लिखती हैं, चाहे वो कहानियाँ लिखें, चाहे वो कविताएं लिखें, कोई आपका ट्रैवलर लिखें यानी यात्रा वृत्तांत लिखें, कोई इंटरव्यू यानी साक्षात्कार लिखें, कुछ भी लिखें, उनको क्या चीज़ें ऐसी हैं जो बार-बार इन्फ्लुएंस करती हैं, प्रभावित करती हैं, किन-किन टॉपिक्स पर वो नॉर्मली अपने लिटरेचर को लिखना पसंद करती हैं, या फिर आप ऐसे भी कह सकते हैं कि अपने लिटरेचर के अंदर वो कौन-कौन से पॉइंट्स को इंक्लूड करके चलती है। ये आपका सवाल यहाँ पर पूछा गया है। समझ में आया क्वेश्चन? आप कहेंगे बिल्कुल सर। अब देखो वुमेन राइटर्स जो है वो नॉर्मली एड्रेस करती हैं बहुत सारी रेंज ऑफ थीम्स को और इश्यूज को। किस तरीके की थीम्स होती हैं और किस तरीके के इश्यूज होते हैं उनकी हम यहाँ पर बात करेंगे। सबसे पहला इशू है आपका जेंडर इनइक्वालिटी। भाई आप ही देखिए, जब भी कोई वुमेन कोई भी राइटिंग करती है तो सबसे पहले अपने साथ हुए दुर्व्यवहार की वो बात करेगी। और हमारे देश में आज भी क्या होता है, लड़का लड़की के बीच में होने वाला जेंडर डिस्क्रिमिनेशन। तो जो लैंगिक असमानता है वो वुमेन्स की राइटिंग में बार-बार देखने के लिए मिलती है। जो महिलाएं हैं जब भी कोई लिटरेचर लिख रही होती हैं तो बार-बार वो इस मुद्दे को जिक्र करती हैं कि कैसे जेंडर इनइक्वालिटी आज भी हमारी सोसाइटी का एक सिन यानी श्राप बना हुआ आप कह सकते हैं। जैसे यहाँ पर एक लिटरेचर, एक नोवेल का जिक्र है, द हैंडमेड, क्या लिखा हुआ है, Handmaid's Tale by Margaret Atwood. Margaret Atwood जो है एक वुमेन राइटर हैं जिन्होंने एक यहाँ पर कहानी लिखी है द हैंडमेड टेल्स। समझ में आया? अब इसके अंदर वो पता क्या बताती हैं, वो बताती हैं कि एक सोसाइटी जहां पर वुमेन्स को नॉर्मली क्या किया जाता है, उनकी बॉडीज को are controlled, highlighting themes of आप कह सकते हैं जेंडर बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन। तो उन्होंने अपनी नोवेल में कहा कि मैं एक ऐसी सोसाइटी का जिक्र करना चाहती हूँ जहाँ पर नॉर्मली लड़कियों को या औरतों को नॉर्मली दबाया जाता है, वुमेन्स को दबाया जाता है।
समझ में आया? तो भाई सीधी सी बात है, मैंने अभी आपको बताया था लास्ट क्लास में कि अगर दलित लिटरेचर लिखा जाएगा और दलित राइटर होगा तो वो अपने एक्सपीरियंसेस बताएगा। वुमेन होंगी और वो वुमेन लिटरेचर क्या कर रही होंगी, लिख रही होंगी, तो वो उनके लिटरेचर में उनके पर्सनल इश्यूज वहाँ देखने के लिए मिलेंगे। जैसे वो बार बार बात करेंगे आपसे आइडेंटिटी की, वो कहेंगे कि वुमेन्स की पहचान क्या है सोसाइटी में, और साथ साथ सेल्फ डिस्कवरी, और वो बार बार ये समझने की कोशिश करती हैं कि मेरा सोसाइटी में रोल क्या है, क्या मेरा रोल सोसाइटी ने तय कर रखा है और क्या मैं रोल निभा सकती हूँ, दोनों के बीच में बहुत बड़ा डिफरेंस है। जैसे हम हमेशा जो वुमेन्स होती हैं, फीमेल्स होती हैं, उन्हें मेल से कम दर्जा देकर चलते हैं, उन्हें इकोनॉमिकली कम स्टेबल माना जाता है वुमेन्स को, है ना। तो कहीं ना कहीं वो अपने आप को सेल्फ डिस्कवर करती हैं अपने लिटरेचर में। ये बात आपको समझ में आई कि मैं क्या हूँ, मेरा रोल क्या है। साथ साथ वो सोशल एक्सपेक्टेशंस की बात करती हैं, यानी कि वो बात करती हैं इस चीज़ की कि वुमेन से सोसाइटी क्या क्या एक्सपेक्ट करती है और सोसाइटी से वुमेन क्या क्या एक्सपेक्ट करती है कि सोसाइटी वुमेन को क्या क्या दे। जैसे नॉर्मली रिस्पेक्ट की बात आपने देखी होगी, ज़्यादातर झगड़े वुमेन्स और मेंस के बीच में क्यों होते हैं रिस्पेक्ट को लेकर, क्योंकि मेंस नॉर्मली क्या करते हैं, वुमेन्स को रिस्पेक्ट नहीं देते। तो वुमेन्स भी तो सोसाइटी से कुछ ना कुछ एक्सपेक्ट करके चलती हैं, तो अपनी सोशल एक्सपेक्टेशंस की वो बात करते हैं। साथ साथ वुमेन्स नॉर्मली बात करते हैं रिलेशनशिप्स की, फैमिली डायनामिक्स की, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि वुमेन के लिए जो आप कह सकते हैं मैदान होता है वो उसकी फैमिली होती है, जहां वो हमेशा क्या करती रहती है, नॉर्मली जंग करती रहती है, अपनी फैमिली को आगे बढ़ाने की कोशिश करती है। आप मानते हो ना? तो नॉर्मली उसके लिटरेचर में क्या देखने के लिए मिलेगा आपको, संबंध, रिलेशनशिप्स की बात करेगी वो, या फिर फैमिली डायनामिक्स की बात करेगी कि एक फैमिली में कैसे सिस्टरहुड है ना, और कैसे आपका लव, कैसे फैमिली में फैमिलियर रिलेशनशिप्स को क्या किया जाए, बढ़ाया जाए, और कैसे दोस्तों जो फैमिली में होने वाले डोमेस्टिक आप कह सकते हैं वॉर हैं, घरेलू युद्ध होते रहते हैं फैमिली में, उन्हें कम किया जा सके। समझ में आया? पाँच मिनट के सेशन में आपको फिर से पहला क्वेश्चन समझ में आया कि वुमेन जो है अपनी राइटिंग में कौन-कौन से मुद्दे इंक्लूड करके चलती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, how do you how do varies या sorry how do various writers bring out the similarities, यानी कि आपको पता है दलित लिटरेचर को लिखने वाले बहुत सारे क्या हैं दोस्तों, राइटर हैं। मैंने कब पिछली क्लास में आपको बताया था कि बहुत सारे ऐसे राइटर हैं, है ना, वेरियस राइटर्स हैं जो क्या करते हैं, दलित लिटरेचर को लिखते हैं, लेकिन सभी राइटर्स में कुछ समानताएं हैं। यानी फॉर एग्जाम्पल अगर मैं भी दलित लिटरेचर लिखता हूँ, आप भी दलित लिटरेचर लिखते हैं, तो हम दोनों क्या है, दलित लिटरेचर को लिखने वाले क्या हो गए, राइटर्स हो गए, लेकिन हम दोनों की राइटिंग में, दोनों के लिटरेचर में कुछ बातें कॉमन होती हैं। वो कौन सी कॉमन बातें हैं वो आपको यहाँ पर बतानी है। अब देखिए ये आपको याद रखना है कि writers from diverse background, writers अलग-अलग बैकग्राउंड से होते हैं, अलग-अलग क्षेत्र से होते हैं, लेकिन फिर भी उनके लिटरेचर में आपको क्या देखने के लिए मिलेगी, सिमिलैरिटी देखने के लिए मिलेगी। दलित को समानतः पहले अनटचेबल या फिर अछूत कहा जाता था, अस्पृश्य कहा जाता था, या फिर आज के समय में इन्हें संविधान ने शेड्यूल्ड कास्ट, अनुसूचित जाति का दर्जा दिया है, है ना। ये हमेशा बात करते हैं डिग्निटी की और सोशल जस्टिस की, यानी कि दलित का कोई भी राइटर हो हमेशा व्यक्ति की गरिमा की और सामाजिक न्याय की बात करेगा। साथ साथ दलित एक्सपीरियंस की बात भी नॉर्मली हर राइटर करता हुआ आपको देखने के लिए मिलेगा। साथ साथ वो बात करेगा कि कौन कौन से चैलेंजेस है जिसे फेस करता है हमारा दलित समुदाय। तो देखा, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सब बात करेंगे। मैं मैं भी दलित लिटरेचर लिख रहा हूँ, आप भी, लेकिन एक बात बताइए, क्या हम दलित समुदाय से बाहर की बात करेंगे उसमें नहीं? दोनों में कुछ ना कुछ सिमिलैरिटी जरूर होंगी। जैसे दोनों बात करेंगे कास्ट डिस्क्रिमिनेशन की, कि कैसे जातिगत भेदभाव किया जाता है और कैसे अनटचेबिलिटी की बात की जाती है। जैसे यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ? Annihilation, annihilation of caste, annihilation of caste, जो कि लिखी है किसने? बी आर अंबेडकर साहब जी ने लिखी है। ये जो आपकी पुस्तक है, जो आपकी नॉवल है, इसमें उन्होंने दलित लिटरेचर ने क्या-क्या भेदभाव फेस किए अपने जीवन में, अपने डेवलपमेंट में, वो सब इसमें उन्होंने डिस्कस किया है। तो एक एग्जाम्पल भी मैंने आपको यहाँ पर दिया, आपको पता चला क्या क्या सिमिलैरिटीज होती हैं दलित लिटरेचर में। आप कहेंगे सर बिल्कुल इतना हमें क्लियर है। अब अगर हम आगे की बात करें तो वो हमेशा बात करते हैं अपने लिटरेचर में स्ट्रगल की, कि कैसे हम संघर्ष करते हैं आज भी एजुकेशन को लेने के लिए और कैसे हमें आज भी एम्पावर नहीं किया जाता है ना। जैसे आपने देखा होगा एक दलित, बहुत बड़े दलित राइटर हैं ओम प्रकाश वाल्मीकि जी, इनकी झूठन आपने पढ़ी होगी, है ना, इनकी एक ऑटोबायोग्राफी है, है ना, इनकी झूठन पुस्तक आपने पढ़ी होगी, उसमें उन्होंने बताया है कि किस तरीके से आज भी दलित समुदाय को उस लेवल का दर्जा नहीं प्राप्त है, उस लेवल तक दलित समुदाय नहीं पहुंचा है जिस लेवल तक एजुकेशनली डेवलपमेंट हो चुका है अदर कास्ट का, समझ रहे हो। अगला क्या है, resistance and assertion of identity. आज के समय भी अपनी पहचान को लेकर ये लोग क्या कर रहे हैं, बहुत ज्यादा संघर्ष कर रहे हैं। ये बात किसमें कही गई, अनिहिलेशन ऑफ कास्ट, जो कि भीमराव अंबेडकर जी ने लिखी थी। एक्सपीरियंसेस ऑफ ह्यूमिलेशन और एक्सप्लोइटेशन, यानी कि जो इनके साथ क्या होता है, दुर्व्यवहार होता है, उत्पीड़न इनका किया जाता है इस समुदाय का, या फिर इसका शोषण जो होता है वो भी हर राइटर क्या करता है अपनी बुक में इंक्लूड करके चलता है। मतलब समझे आप कि कुछ चीजें ऐसी हैं कि भारत का कोई भी दलित राइटर हो, है ना, अगर वो दलित लिटरेचर लिख रहा है तो ये बातें उसके लिटरेचर में कॉमन हमें देखने के लिए मिलेंगी। समझ में आया? चलिए, इतनी बात अगर आपको क्लियर हो गई हो तो हम आगे बढ़ेंगे, चीज़ों को समझेंगे। एक क्वेश्चन यहाँ पर मैंने लिया है आपके लिए, हमेशा एग्जाम का पहला सवाल होता है, इस एग्जाम में हमेशा पहला सवाल होता है answer with the reference to the context, यानी आपको करना क्या है, ये चार लाइन आपको दी है, है ना, ये चार लाइन कहीं से ली गई है तो इसलिए इसे कहते हैं रेफरेंस। क्या कहते हैं, रेफरेंस। कहाँ से ली गई है, किसी ना किसी इंडियन लिटरेचर से क्या की गई है, ली गई है इंडियन लिटरेचर से, है ना। इन चार लाइन का मीनिंग आपको बताने हैं, लेकिन मीनिंग्स पता किसके बेस पे बताने हैं, उस रेफरेंस के बेस पे बताने हैं। जो आपको पता क्या होता है, ग्रेजुएशन लेवल पे आपको बहुत सारी क्या पढ़नी पड़ती है, नॉवेल्स पढ़नी पड़ती है, वो अलग बात है, आपके पास टाइम नहीं है, लेकिन अगर आपने वो पढ़ी होंगी तो ये चार लाइंस आप तुरंत देख के समझ जाएंगे कि ये कौन सी पोएम की ली हुई है। और अगर आप नहीं समझ पाते तो इनका रेफरेंस टू द कंटेक्स्ट आप कैसे आंसर कर पाएंगे। अब जैसे यहाँ पर चार लाइन दी गई है, neither among the sinners nor the saints, ना तो पापियों के बीच, ना तो सिनर्स यानी पापियों के बीच, ना ही सेंट्स यानी संत के बीच। I am neither happy और नोर अनहैप्पी, ना तो मैं खुश हूँ और ना ही मैं क्या हूँ, दुखी हूँ। I belong neither to water, ना तो मैं जल हूँ और ना मैं क्या हूँ, पृथ्वी हूँ। I am neither fire, ना आग हूँ ना वायु हूँ। I know not who I am, और मैं खुद नहीं जानता कि मैं क्या हूँ। तो ये क्या है, एक आपका चार लाइन्स उठाई गई हैं, लेकिन क्या आप इसे एक्सप्लेन करना चाहोगे? आप कहोगे सर ना तो ये ये है, ना तो ये वो है, ना तो ये कुछ भी है, ना तो कुछ भी है, ना हमें कुछ समझ में आ रहा है इसमें चल क्या रहा है। तो आपका माइंड हमेशा ऐसे रिएक्ट करेगा इन पोएम्स को पढ़ने के बाद। ये भी तब रिएक्ट कर पाएगा जब आप इसका इतना मीनिंग निकाल पाएंगे, लेकिन क्या आप इसका reference to the context explanation दे पाएंगे? आप कहेंगे नहीं सर। तो इसका कैसे हमें रेफरेंस टू द कंटेक्स्ट क्या करना होता है, एक्सप्लेनेशन करना होता है, वो मैं आपको अब दिखाता हूँ, ध्यान से देखना। तो ऐसे इसको लिखना होता है, द कंटेक्स्ट इंडिकेट्स, क्या इंडिकेट करता है हमारा कंटेक्स्ट? एग्जिस्टेंशियल अनसर्टेनिटी। सबसे पहले क्या दिखाता है? अनिश्चितता। अनिश्चितता का मतलब क्या है? ना तो मैं ये हूं ना तो मैं वो हूं, अनसर्टेनिटी हो गई, पता ही नहीं है मैं क्या हूं क्योंकि मैं खुद नहीं जानता मैं क्या हूं। तो क्या हो गई? अनसर्टेनिटी हो गई, अनिश्चितता यहाँ पर पैदा हो गई। ये कौन सी लाइन में हमें दिखाई दिया है? जब बार बार नाइदर का इस्तेमाल इस पोएम में हुआ है तो अनसर्टेनिटी दिखाई देगी। साथ साथ न्यूट्रलिटी, न्यूट्रलिटी पता क्या होती है? न्यूट्रल, जिन्हें ना तो अच्छे से फर्क पड़ता ना बुरे से फर्क पड़ता, जिन्हें ना सुख से फर्क पड़ता ना दुख से फर्क पड़ता, जिन्हें ना मेहनत से लेना देना है, जो ना बेरोजगार है। कुछ लोग न्यूट्रल रहते हैं, जैसे आपने देखा होगा कुछ लोग ऐसे होते हैं कि अगर उनकी सच्ची मोहब्बत छोड़ के चली जाए तो नस काटने लगते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें किसी के आने से जीवन में और किसी के जाने से जीवन में कोई प्रभाव नहीं पड़ता। Their life is all neutral, उनकी लाइफ पूरी तरीके से क्या है, न्यूट्रल है, किसी के उनकी लाइफ में प्रवेश करने से या फिर छोड़ के जाने से कोई प्रभाव नहीं पड़ता। यही हमें इस पोएम में देखने के लिए मिलता है, न्यूट्रलिटी, यानी कि तुम हो, चाहे मैं सुखी हूँ चाहे मैं दुखी हूँ, मुझे खुद नहीं पता मैं क्या हूँ, तो कहने का मतलब क्या है, मैं न्यूट्रल हूँ। साथ साथ lack of elemental affiliation, elemental affiliation का मतलब यहाँ पर यह है, speaker goes on say that I belong neither to water neither to किससे, अर्थ, ना तो मैं अर्थ हूँ ना पानी हूँ ना हवा हूँ। तो यहाँ पर वो कहना क्या चाहता है, वो ये कहना चाहता है कि मैं किसी से भी जुड़ा हुआ नहीं हूँ, आप मुझे किसी से भी कनेक्ट नहीं कर सकते, ना तो आप मुझे लाइफ से कनेक्ट कर सकते हो, ना मुझे नेचर से कनेक्ट कर सकते हो, ना मेरी कोई पहचान है। यहाँ पर वो कहना क्या चाह रहा है, वो कहना चाह रहा है कि मैं किसी से जुड़ा हुआ नहीं हूँ, मैं न्यूट्रल हूँ, मैं अलग हूँ, मुझे किसी से कोई प्रभाव नहीं पड़ता। और यहाँ पर आपको इस पूरे कंटेक्स्ट में आइडेंटिटी क्राइसिस देखने के लिए मिलेगा। आइडेंटिटी क्राइसिस मतलब पोएट जो है अपनी आइडेंटिटी के बारे में पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट नहीं है कि मैं क्या हूँ, मेरी पहचान क्या है। तो इस तरीके से इसकी व्याख्या करनी होती है रेफरेंस टू द कंटेक्स्ट। समझ में आया आपको कहानी?
आप कहेंगे बिल्कुल सर, तो रेफरेंस टू द कंटेक्स्ट की ये कहानी भी हमें क्या हो गई, क्लियर हो गई। तो उम्मीद है क्लास आपको पसंद आई होगी। ये पार्ट सेकंड नहीं खत्म होता, फिर हम लौटेंगे ऐसे ही एक पार्ट थर्ड के साथ जल्द ही। तो मिलते रहिए, पढ़ते रहिए और IGNOU WALAY को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि बहुत मेहनत से हम आपके लिए कंटेंट लेके आते हैं, वो भी बिल्कुल free of cost. Thank you, धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।